क्या है आज की बात मेरी बात आप की बात हर किसी की बात देश दुनिया गाउं उतिहाद सक्ता समाज संस्कृति मीडिया और सियासर सब की बात नियोज क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ कैसी विडंबना है कि हरियाना का जो मानेसर देश और दुनिया में मारुती सुजकी उद्योग के एक बड़े सेंटर के लिए भी ख्यात रहा है वो अब कुछ समय से मोनू मानेसर नाम के एक अजीब तरह के चरित्र के लिए ख्यात सा हो गया है और अब पिछले दो-तीन दिन से दंगों के लिए वो सुर्खियों में है इसका श्रे जो भी लेना चाहे ले ले बलकि मैं तो कहूंगा साहस के साथ ले पिछले कुछ महीनों से जिस दुस्ताहस का प्रदर्शन मोनू मानेशर करता आ रहा है उसके लिए कौन जिम्यदार है कोई तो बताए मोनू नामक उसको ख्यात चरित्र की चर्चा इसलिए कि नूह के सावाजिक जीवन और सामधाइक शांती में खलल डालने की शुरुआत उसके ही एक कथित वाइरल वीडियो से होई बताई जाती है दोस्तों उसका 27 जुलाई का ये वीडियो क्या बताता है आप में से बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को देखा होगा सुना होगा लेकिन दोस्तों अगर उस वीडियो को आप देखें तो निश्चित रुप से आप पाएंगे कि उसमें एक संकेत है इस से पहले बता दें कि मोनू माने सर अपने को बजरंग दल और गौ रक्षक दल से जुड़ा एक आदमी बताता है एक पदादिकारी कारिकरता बताता है वो हर्याना का है और पडोस के राजस्थान जाकर पिछले दिनों जुनेद औ जब की बात बिल्कुल सामने आई ऐसा बताया जाता है कि इस तरह की कोई बात नहीं थी वो कारोबारी थे हत्या के समय से ही वो फरार है और अपने को वेगुनाह कहता है कि उसने ऐसा नहीं किया लेकिन अजीब बात है कि हत्या के आरूपी F.I.R. होने के बादूद उसको पुलिस ने गिरफतार नहीं अब तक किया है वो गिरफतार नहीं हो सका गिरफतार नहीं किया गया ये बात कोई नहीं जानता लेकिन दोस्तों 27 जुलाई को उसने अपना कथित जो वीडियो रिलीज किया नुह और आस पास के एक खास धर्म को मानने वाले लोगों का एक कथित धर्म यात्रा में शामिल होने का उसमें आहवान था बलकि उसको शोभा यात्रा कहा गया 31 जुलाई को ये जो कथित हिंदुत्तवादी संगठनों के आहवान पर नुह के एक चौक से वो शोभा यात्रा निकल भी गई यात्रा निकली और फिर नुह की शांतिवियोस था तार-तार हो गई उसका नाम भले ही शोभा यात्रा था पर इसके चलते पूरे इलाके में इस्थितियां अशोभनी हो गई भायानक इस्थिति पैदा हो गई हालात दोस्तों इतने खराब हुए कि दंगे फसाद आगजनी और हिंसा की चपेट में मनिसर ही नहीं नुह ही नहीं गुरगाओं के अन्य सेक्टर भी आ गए जिसे मवजुदा सरकार ने गुरुग्राम नाम दे रखा है गुरुगाओं में सेक्टर 57 के पास की एक मस्जिद को दंगाईयों की भीड ने जला दिया और उसके नायब इमाम को बेरहमी से मार डाला उसकी उम्र कम बताई गई बताया जाता है कि वो बिलकुल युवा थे प्रशासनिक सुत्रों के मुताबिक नूह और गुडगाओं मिलाकर अब तक इस इलाके में छे लोगों की हत्या होई है जिनमें होम गाड के दो जवान भी शामिल है हमें दंगे के और भी व्योरे मिले हैं दोस्तो पर हम व्योर के नूह और गुडगाओं में ही नहीं हुई है अब निउ इंडिया में हिंसक हाथसों और नफरत के पागलपन में की जा रही हत्याएं जमीन से लेकर रेल गाड़ी तक में होने लगी है रेल गाड़ी भी सुरक्षित नहीं रह गई है पहले डर लगता था कि रेल यात्रा में कोई दुरगटना न हो जाए लेकिन अब तो ये भी हो रहा है कि रेल यात्रा में हत्या न हो जाए 31 जुलाई को ही महारास्ट के मुंबई के पास चलती हुई जैपूर मुंबई सुपरफास्ट एक्सप्रेस में एक भयानक घटना हुई जिसमें आरपी अफ के सब इंस आरपी अफ उसका ही एक कांस्टेबल चेतन सिंग था नाम था चेतन लेकिन वो काम कर गया चेतना हीन पिशाच का पहले उसने अपनी ही पुलिस फोर्स के एक इंस्पेक्टर को मारा और फिर आगे के डिबों में खोज खोज कर मुस्लिम समधाय के तीन अन्य लोगों को भी मार डाला इस तरह सामप्रदाइक नफरत की आग में जलते आरपी अफ के 34 साल की जवान ने चार लोगों को बेवज़ा मार डाला बताते हैं कि लोगों को मारते समय वो बड़ा बड़ाता जा रहा था कि हिंदुस्तान में रहना है और वोट देना है तो मोदी और योगी य धूरा रह गया उसके बयान का ये अंश एक वाइरल वीडियो का हिस्सा बताया गया है जो किसी व्यक्ति द्वारा कोई रहा होगा वहां उससे उसने घटना स्थल पर शूट किया ऐसा बताया जाता है हम इस वीडियो की सत्यता के बारे में कुछ नहीं कह रहे हैं पर विभ बात कही है हमें आशा है कि पुलिस और अन्य जो संबद्ध एजनसियां है इस वीडियो की सत्यता की जाच जरूर कर रही होगी पर एक बात तो आईने की तरह साफ है कि आरपी अफ का जवान चेतन की चेतना किसी शासकी एजनसी के करतब ये निस्ट करमशारी जैसी नो होक होती है यही नहीं देश के हिंदुत वादी राजनीत को नापसंद करने वाले आम लोगों को भी ऐसे लोगों से चिड होती है अभी सोशल मीडिया पर चेतन के बारे में बहुत सारी सूचनाएं और टिपणियां आ रही हैं उनके डिटेल्स में मैं नहीं जाओंगा पर दो सूचना और टीवी पुरम ने मिलकर हत्या और विध्वंस के ऐसे असंख जामवियों को जन्म दिया है चेतन ने अपने सोच से असामत आरपीफ के अपने ही सिनियर टीकाराम मीना को मार डाला फिर दाड़ी और टोपी वालों को खो जा और फिर जिने पाया उन्हें भी मार का कोई कोई उदाहरन नहीं मिलता पर ब्रज शोभाय आत्रा के नाम पर इस साल यानि 2023 में इतना सब कुछ हो गया जिसकी कलपना नहीं की जा सकती थी दो होम गार्ड गुरगाओं की एक मस्जित के नायब इमाम सहित कुल छे लोगों की जाने चली गए इन में कुछ बजरं और कैसे हुआ कौन जिमेदार हैं और किन की भूमिका है और किन की विफलता है इन सवालों का जवाब तलाशने से पहले दोस्तों ये बताना जरूरी है कि नूम और गुरगाओं की हिंसा और सांपरदाइक उपद्रों से सिर्फ हरियाना की ही नहीं पूरे भारत की बदनाम पर इंटरनेशनल मैप पर एक और द्योगी केंद्र के रूप में एक आईटी हब के रूप में विख्यात है दो दिन से समुचा गुरगाओं बंध है देश वीदेश की कमपणियों ने अपने कर्मचारियों को घर से ही काम करने का आदेश दे रखा है सब्सक्राइब मैं जहां रहता हूँ हमारी कालोनी में कई ऐसे नوجजवान हैं जो गुरगाओं में काम करते हैं उन से जब मैंने पूछा तो लोगों ने कहा कि उनके मालिकों ने उनके सीओ ने उनके मैनेजमेंट ने कहा रखा है कि आप घर पही रहा कर काम कीजिए पूरी बिल्डिंग बंद कर दी गई है उनकी बड़ी बड़ी फैक्टरियां बड़े बड़े जो आईटी हब्स हैं बड़े बड़े जो उपक्रमों के दफ्तर हैं उन पर ताला लग गया है बहुत सारी कालोनियों में रहने वाले लोग जो हाई फाई लोग हैं बड़े घरों के लोग हैं उन्होंने ताला बंद करके घर में और वो दिल्ली की तरफ शिफ्ट कर गए हैं कई लोग दूर के होटलों में जाकर रहने लगे हैं क्यों क्योंकि नजाने कब कोई भीड आ जाए कब कोई याग लगा दे तो भारत की बदनामी आज कहां तक ट्रेविल कर चुकी है दोस्तों ऐसे में सवाल उठता है कि हिंदुत वाधित संगठनों की कथित शोभा यात्रा को निकालने की जरूरत ही क्या थी continuum किस बात के लिए यात्रा ती ये ग्ञान के लिए लोग यात्रा निकालतें हैं किस चीज के लिए सिक कोलंबस की यात्रा खोज के लिए थी आप बुढ़े लोग हमारे गाओं में कस्पों में अनेक लोग जब बुढ़े हो जाते हैं तो धर्म यात्रा पर निकल पड़ते हैं लेकिन ये नौजवान जो यात्रा कर रहे थे ये किसी खोज के लिए किसी ग्यान के लिए किसी जवाय के लिए, किसी धरम करम के लिए मुझे तो इन में कुछ भी नहीं नजराता है दोस्तो इन तीनों स्थितियों में हिंसा और तनाव के लिए कहां जगह थी मतलब आप देखें जवाय हो, धरम हो या खोज हो, ग्यान हो तीनों में कहीं भी तनाव की हिंसा की मार काट की तो जगह ही नहीं बसती है तो ऐसे में मेरा ये कहना है कि ये सब क्यों और कैसे हुआ हत्या के जो अव्यूक्त है मोनु माने सर उस जैसे कुख्याच चरित्र के कतित जो वाइरल वीडियो है और उस पर जो रियक्शन दिखाई दे रहा था उन सब के बावजोद पुलिस ने यात्रा को इजाज़त ही क्यों दी ये तो वैसी ही स्थिति है कि बैल आ मुझे मार जब ये सब कुछ जाहिर हो चुका था कि तनाव बन रहा है एक तरफ वीडियो दूसरी तरफ उसका रियक्शन ये सब सोचल मीडिया पर आपको देखने को मिल जाएगा तो ये यात्रा की जरूरत क्या थी और वो अभी इतनी कम सेक्योर्टी उस समय थी कई लोगों ने हमको बताया कि उन लोगों ने जिन जगों पर शरण ली जब उपद्रों होने लगा उन जगों पर बहुत कम पुलिस थी और भीड़ ज़्यादा थी तो ये सब गलती थी या निरने करने में कोई चूप थी, कोई और मामला था या निरने ही गलत था, मनसुबा ही गलत था दोस्तों नहित स्वार्थ की शक्तियों के लिए बहुत सारे कारण और कारक हो सकते हैं लेकिन कुछ नहित स्वार्थ इसमें नजर आता है ये मैं जरूर कहूँगा अभी तक देश की रायनीत में मनिपूर का मुद्दा चाया रहा है वो अभी एक भयानक अनप्रेसिडेंटेड एक तरह का रायट है जो सिविल वार जैसा बन गया सिविल वार सरकार वहां की बस तमाशा देखती रही या खेल करती रही इसी बीच च कोड़ गाओं का दंगा सामने आ गया अगले साल देश का और प्रदेश का चुनाव भी होना है दंगों और चुनाव का भी रिष्टा है एक बहुत विख्यात कभी दिवंगत गोरक पांडे की एक कविता इस समय मुझे आदा रही है जो दंगों और चुनाव के रिष्टो पर है वो कविता दोस्तों है मैं देखके पढ़ता हूं ताकि एक भी शब्द गलत नहों कभी की पंक्तियों को उसी तरह से हूँ भू पेश किया जाना चाहिए कविता है इस प्रकार इस बार दंगा बहुत बड़ा था इस बार दंगा बहुत बड़ा था खूब हुई थी खून की बारिश अगले साल अच्छी होगी फसल मतदान की तो ये गोरख पांडी की कविता थी जो दोस्तों मैं आपको सुनाना चाहता था ऐसा लगता है कि समूचे देश में इस वक्त छोटे-छोटे मनिपूर तयार किये जा रहे हैं मनिपूर को हम देख चुके हैं उसको लेकर संसद में गूज उसकी अनगूज अभी भी चल रही है लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि देश के हर इलाके में साउथ इंडिया के कुछी स्टेट्स को अगर छोड़ दिया जाए जहां स्थितियां बिलकुल अलग है पूरे द वहां पर अब जैसे एक उदारन है पश्ची मुत्रप्रदेश के तराई के इलाके में एक शाहर में कॉमिनल राइट की स्टिती बनी तो वहां के स्पी साहब उनका नाम है प्रभाकर चौजरी साहब प्रभाकर चौजरी साहब की कोशिशों से उनके प्राम्ट एक्शन से वहां पर राइट की स्टिती नहीं पैदा हुई या कंट्रोल हो गया राइट जो कुछ लोगों के इस तरह के मनसूबे थे लेकिन बाद में उनका ट्रांसफर कर दिया गया उनको सम्मानित करने के बजाए उनका ट्रांसफर ही हो गया बहराल उसको लेकर भी बड़ी कोशिश लोग कर रहे हैं कि लोग महबत भूल जाएं याराना भूल जाएं एक जुटता भूल जाएं और एक दुसरे से लड़ने लगें शायद कुछ लोग अपने मुल्क को ऐसा ही बना देना चाहते हैं क्या सचमुच हमारा देश ऐसा बन जाएगा प्यारे देशवासि इसे बचा लो भारत यानि इंडिया को ऐसा बनने से बचाना होगा सब को मिल की बचाना होगा हमें सिविल वार नहीं सिविलाइजेशन की जरूरत है हमें टकराओ की नहीं प्यार की जरूरत है हमें सामप्रदाइक्ता की नहीं एक जुटता की जरूरत है किसी सिर्फिरे च उनुकी नहीं सही चेतना की जरूरत है चेतना संपन्न लोगों की जरूरत है अपने देश को सुखी शांत और संब्रिद्ध देश बनाएं जहां लोग सही और गलत का फर्क कर सकें आज दोस्तों इतना ही नमस्कार आदाब सत्स्रियकाद झाल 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 झा